तो दोस्तों, एक और नया दिन और मैं baljeet parmar हाजिर हूँ एक नई कहानी, एक नया किस्सा लेकर। पिछले दो दिनों में आपने Tihar जेल से निकली सीसीटीवी कैमरा में कैद दो वीडियोस देखी होगी। दिल दहला देने वाली वीडियोस हैं। कई बार तो ऐसा लगता है कि ये सब बंद करके क्राइम कवर करना बंद कर दिया जाए, पूरे देश में बंदिश लग जानी चाहिए कि इस किस्म के क्राइम सीन्स को दिखाया नहीं जाना चाहिए। लेकिन वो मीडिया जिसने ऐसी दुखदायक, ऐसी जिसको कहते हैं सैवेज घटना, जंगली जानवर भी ऐसा नहीं करते। आप कभी जंगल बुक देखिए या सफारीज की जो प्रोग्राम बनते हैं वो देखिए, उसमें कहीं भी जानवर भी इतनी बुरी तरह किसी दूसरे जानवर से बिहेव नहीं करते जिस तरीके का किरदार, बिहेवियर हमने इन जेलों में देखा है। पिछले दो दिन में एक आदमी को इस तरीके से रोंद रोंद गोंद गोंद के मारना, ये कहाँ की इंसानियत है? और ये तो शुक्र करो कि ये आदमी जेल में है, अगर ये कहीं बाहर होते आपके परिवार का, आपके बच्चों का, आपके अड़ोसियों पड़ोसियों का और आम इंसान का क्या होता। और शर्म आनी चाहिए ऐसे लोगों के जो बंदोबस्त करके बैठे हैं वहाँ पे, अफसरान, अफसर, सुपरिंटेंडेंट, डिप्टी सुपरिंटेंडेंट, जेलर, मंत्री, संतरी और हमारे कोर्ट कचहरी वाले, और वो लोग जो इनसे पैसा लेके कैदियों को फैसिलिटीज़ देते हैं, उन सबको बहुत बड़ा एक्शन होना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट को इस बात का संज्ञान लेना चाहिए। किसी ना किसी को कोर्ट में ये वीडियो जाके दिखानी चाहिए कि ये देखिए हमारी जेलों में क्या हो रहा है, जिनको हम सुधार घर कहते हैं। अगर ये सुधार है तो नहीं चाहिए हमें ऐसा सुधार। क्या आप मान सकते हो कि ये वीडियो, ये सीसीटीवी फुटेज जो पूरा टीवी दिखा रहा है, ब्लर करके दिखा रहा है, लेकिन सोशल मीडिया में तो सब कुछ पूरे का पूरा दिखाया जा रहा है। वो खून, वो जख्म, वो खराबा और वो पुलिस वालों का खड़े होके तमाशा देखना, इससे बड़ी क्रिमिनल नेग्लिजेंस एक्टिविटी कोई नहीं हो सकती।
हमारे हिसाब से वो लोग जो एक शख्स को, tillu tajpuriya को मार रहे थे, उनसे बड़े दोषी मुलजिम वो पुलिस वाले थे जो जेबों में हाथ डाल के खड़े थे, पैंट की पॉकेट्स में। क्या हाथ जेब में डाल डालने के लिए होते हैं? उनके पास कोई बंदूक नहीं थी, कोई तलवार नहीं थी, कोई चाकू नहीं था। आप लोग आठ आदमी खड़े हो वहाँ पे, ज़्यादा भी थे शायद, वो चार लोग थे, आप उनको काबू नहीं कर सकते। आपने पूरी जेल में अलर्ट का जो सिग्नल होता है, सायरन होता है, वो क्यों नहीं बजाया? और मिनटों के अंदर भाग के और स्टाफ क्यों नहीं आया? एक जिंदा आदमी को इस तरह मारना और उसके बाद उसकी लाश के ऊपर पुलिस वालों के सामने और वार करना, यह हैवानियत नहीं तो और क्या है? क्या हमारे बच्चे, हमारी जनरेशन, हमारी माएँ बहनें, हमारे बुज़ुर्ग, जिनको गलती से ये वीडियो देखने मिल जाएं, आधे लोगों को रात को नींद नहीं आएगी। क्यों हम इतने इनसेंसिटिव हो गए हैं कि हम इन बातों के खिलाफ बोलते नहीं? और हमारा मीडिया बजाय ये कहने के कि सरकार निकम्मी है, बंदोबस्त निकम्मा है, अधिकारी निकम्मे हैं, वो इस बात का मज़ा देख ले रहे हैं, बार बार दिखा रहे हैं कि देखिए किस तरीके से वो आदमी चद्दर बांध के ऊपर से कूद रहा है और भाग के उस आदमी को मार रहा है। एक टीवी चैनल वाले यहाँ तक दिखा रहे थे कि वो इतना बड़ा बदमाश था, लेकिन अपनी जान बचाने के लिए भाग रहा था और उसको मारा। ये कोई रिपोर्टिंग है? इस किस्म के वारदात की जितनी कड़े शब्दों में निखेधी हो सके वो करनी चाहिए, जितनी कंडेमनेशन होनी चाहिए वो होनी चाहिए, लेकिन कोई नहीं बोलेगा। यहाँ तो बात कर रहे थे कर्नाटक इलेक्शन की, शिमला की म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की इलेक्शन की, कौन जीता कौन हारा। पाकिस्तान के आए हुए बिलावल भुट्टो से हमारे फॉरेन मिनिस्टर ने हाथ नहीं मिलाया, उसकी तस्वीरें दिखा रहे हैं।
पाकिस्तान में क्या हो रहा है? कोई लॉ एंड ऑर्डर नहीं है, कोई कानून नहीं है, कोई ह्यूमन राइट्स नहीं है। उनकी चर्चा चल रही है टीवी चैनल के स्टूडियोज़ में। लेकिन आपकी जेलों में क्या हो रहा है उसकी बात तो कीजिए। फिर अपनी टीआरपी के लिए वही सीन जो नहीं दिखाने चाहिए वो बार बार दिखा के आप अपनी टीआरपी बढ़ा रहे हो। शर्म की बात है। ऐसे पत्रकारों के ऊपर भी शर्म आती है जो चंद पैसे कमाने के लिए अपने मालिकों का पेट भर रहे हैं। उनको तो तनख्वाह सैलरी वही मिलनी है जो मिलती है। ऊपर की कमाई कौन कर रहा है? उनके मालिक कर रहे हैं। मालिक कौन है जो बड़े बड़े नेतागण के साथ बैठते हैं, उठते हैं, दारू पीते हैं, शराब पीते हैं, ताश खेलते हैं, क्लबों में जाते हैं, शादियों में जाते हैं, रिश्ते बनाते हैं, वो मालिक थे। उन लोगों की वजह से आज हमारे देश की ये हालत हो रही है। कोई जब दो दिन पहले इंटरनेशनल प्रेस फ्रीडम डे पूरी दुनिया में मनाया गया था, तो पिछले साल इस क्षेत्र में जो हिंदुस्तान की रेटिंग थी वो 150 से और नीचे गिर के 161 तक चली गई, 161। 180 मुल्कों में जो प्रेस की आज़ादी का स्टैंडर्ड है उसमें हम एक सौ इकसठ नंबर पे हैं। हमसे नीचे सिर्फ 19 कंट्री हैं और छोटे मोटे कोई हो गए, डिक्टेटरशिप वाले होंगे। हमारे यहाँ तो डेमोक्रेसी है। लेकिन ये बात किसी ने नहीं बताई कि हमारा स्तर हमारी पत्रकारिता का इतना नीचे गिर गया है। और ये भी नहीं बताया कि जिस पाकिस्तान की बात आप करते हो दिन रात 24 घंटे, वो 150 नंबर पे है। वो एक सौ सत्तावन से सात नंबर की तरक्की करके 150 पे पहुंच गया। हम 150 से 161 तक चले गए। ये बात आपका मीडिया नहीं बताएगा। दोस्तों, बहुत बुरी हालत है देश में पत्रकारिता की। इसको सीरियस नहीं लेते लोग। हम हमें फोर्थ स्टेट कहा जाता था एक ज़माने में।
सुप्रीम कोर्ट, पार्लियामेंट और ब्यूरोक्रेसी, इनके बाद अगर चौथा स्तंभ कोई देश को बचाने का, आगे बढ़ाने का होता है, वो पत्रकारिता होती है, फोर्थ स्टेट मीडिया। लेकिन जितना सोशल मीडिया ने इस फोर्थ स्टेट का सत्यानाश कर दिया है, उसको अभी फोर्थ स्टेट नहीं, थर्ड ग्रेड कहने को दिल करता। शर्म की बात है। अब हुआ क्यों? किसी ने ये डिस्कस नहीं किया कि इस किस्म का शर्मनाक हादसा, वहशियाना हादसा जेल में कैसे हो गया। अब एक गैंग है हिंदुस्तान में जिसको प्रमोट किया जा रहा है बड़े तरीके से। आपने इंटरव्यू भी सुनी होगी, गोदी चैनल को दी हुई उस शख्स की, अपने आप को नेशनलिस्ट डॉन कहने लगा और उसके साथियों ने एक अकेले आदमी को मार दिया और उसका साथी कनाडा से बैठ के goldy brar इसकी जिम्मेदारी लेता है। मुझे हैरानी इस बात की होती है कि कोई इंसान जिसने अपनी माँ की कोख से जन्म लिया है, जिसका एक बाप होगा, उसके अगर शादी हुई है तो बीवी बच्चे होंगे, क्या वो इसकी इस बात की तस्दीक करेंगे? क्या उनके सामने वो इतनी बेशर्मी से बात कर सकता है कि हमने मारा, बदला लिया? किसका? एक क्रिमिनल का, जतिंदर गोगी का, जिसने दर्जनों लोगों को मारा, क्राइम किया, उसको दूसरे आदमी ने मार दिया, टिल्लू भगवान, tillu tajpuriya ने और उसके लोगों ने, वो तो जेल में था, अब उसको आपने मार दिया। ये कहाँ का इंसाफ है? कोई अच्छा काम करके कोई नाम कमाने की कोशिश करो। और मारा क्यों? ताकि हमारे गैंग के नंबर और बढ़ जाए। ये लड़ाई गैंग वार की लड़ाई नहीं है, ये लड़ाई क्रिमिनल्स की लड़ाई नहीं है, ये लड़ाई पैसे की लड़ाई है। जितना आपके गैंग का नाम बड़ा होगा, जितनी आपके नाम से दहशत होगी, उतनी बड़ी कमाई के रास्ते आपके लिए खुल जाते हैं। कल तक जो आदमी आपके फ़ोन पे आपको पचास लाख देने से भी इनकार करता था, आज वो पाँच करोड़ भी देगा, क्योंकि उसने ये सीसीटीवी फुटेज देख ली है कि अगर ये गैंग जेल के अंदर हाई सिक्योरिटी बैरक के अंदर इस तरीके से कत्ल कर सकते हैं तो हमारा घर तो कुछ भी नहीं है, कभी भी कुछ भी कर सकते हैं। तो ये दहशत, ये डर का माहौल पैदा करने के लिए इस किस्म की हरकतों को अंजाम दिया जाता है। और उसमें मिली भुगत जो हमारे अफसरान की होती है, वो सबसे बड़ी शर्म की बात है। अब ये आदमी मरने वाला टिल्लू, ये दस दिन पहले तक Rohini जेल में था और वहाँ की जेल के अफसरों ने ये सोचा कि हमारी जेल में इसके अपोजिट गैंग के लोग काफ़ी हैं, इसकी जान को खतरा हो सकता है, इसलिए इसको यहाँ से ट्रांसफ़र करके हाई सिक्योरिटी प्रिजन Tihar में भेज दिया जाए। अब दोस्तों मुझे ये बताइए कि अगर जेल में आप एक आदमी को सिक्योर नहीं रख सकते तो कहाँ रखोगे? ये भी एक किसी साजिश का हिस्सा तो नहीं था, क्योंकि उस जेल में, Rohini में tillu tajpuriya के भी काफ़ी साथी थे, वहाँ पे इस किस्म का जानलेवा हमला नहीं हो सकता था। इसलिए किसी मिली भुगत से, किसी कॉन्स्पिरेसी के चलते हुए कहीं ऐसा तो नहीं कि दूसरे गैंग के साथ मिलके अधिकारियों ने इसको बलि का बकरा बना के वहाँ से ट्रांसफ़र करके Tihar भेज दिया। और यहाँ पर जो पुलिस वालों का आचरण देखा, उनका करेक्टर देखा, उससे बिल्कुल साबित होता है कि सबकी मिली भुगत थी। नहीं तो पुलिस वालों के सामने एक लाश के ऊपर इतने बार नहीं करने देते वो। और जो हथियार उन्होंने बनाए, ये बहानेबाजी लगती है कि सलाखें तोड़ के उनको रगड़ के पतला करके सुए की तरह बना लिया, ये बकवासबाजी लगती है। उनके पास बाकायदा पेचकस जैसे या जो बर्फ तोड़ने वाला सुआ होता है, इस किस्म के हथियार थे। वो इमीडिएटली बनाए हुए या आर्टिफिशियली क्रिएटेड किए हुए हथियार नहीं थे। साजिश कुछ और है, लेकिन उसकी बात ना तो दिल्ली के मुख्यमंत्री ने की, जिनके नीचे जेलें आती, उनका एक मंत्री जेल में है, उसके शरीर में कोई प्रॉब्लम है, उसकी मसाज करवाई जाती है, पंखा लगाया हुआ है, फर्स्ट क्लास बेड लगाया हुआ है, एक अटेंडेंट दिया हुआ है जो वहाँ पे सजा भुगत रहा है, अंडर ट्रायल है। एक और भी है, दो मंत्री हैं।
उनके ऊपर तो कभी अटैक नहीं होता, वो भी वही जेल है। लेकिन ये लोग जिनको आप हाई सिक्योरिटी सेल कहते हो, उसकी ग्रिल कैसे काट ली जाती है? ग्रिल काटना कोई गाजर मूली नहीं है कि आप चाकू से काट लोगे, ब्लेड से काट लोगे। उसके लिए आयरन कटर चाहिए। वो किसने प्रोवाइड किया? आप नाखून से ग्रिल नहीं काट सकते। अगर इस तरीके से ग्रिल काटी गई है तो फिर उसको जेल नहीं कहना चाहिए, मुर्गियों का वो डब्बा कहना चाहिए कि जहाँ मुर्गियाँ रखी जाती हैं, खुला जिसको हम नॉर्थ इंडिया में बोलते हैं। तो कहीं ना कहीं बहुत बड़ी साजिश का हिस्सा है। पहले हमने सुना था कि हमारी सरकारें, हमारे अफसर खेल कूद को प्रमोट करते थे, पढ़ाई लिखाई को प्रमोट करते थे, साइंटिफिक एंडेवर को प्रमोट करते थे, कल्चर को प्रमोट करते थे, लेकिन आजकल गैंगस्टर्स को प्रमोट करने लगे हुए। कहाँ जाएगा देश, कहाँ जाएगा हमारा सिस्टम, जिसको ख़राब करने की कोई कसर बाकी नहीं छोड़ी जा रही। क्या कभी ये हकीकत सामने आएगी कि किस साजिश के तहत tillu tajpuriya को Rohini से Tihar में ट्रांसफ़र किया गया और उसको उसी बैरक में क्यों रखा गया जिस बैरक के फर्स्ट फ्लोर पे उसके दुश्मनों को रखा गया था? क्या इतना भी जेल अथॉरिटीज़ को पता नहीं? और वो जो तमिलनाडु के कमांडोज जिनको कहते हैं कि हमने तमिलनाडु से बुला के अंदर की सिक्योरिटी उनको दी हुई, क्या आपको वो सीसीटीवी फुटेज देख के कहीं लगा कि वो कमांडोज हैं? वो तो होम गार्ड से भी घटिया उनका खड़े रहने का तरीका था, उनकी बॉडी लैंग्वेज अगर आपने देखी हो। जब क्रिमिनल एक लाश पे अटैक कर रहे थे, ये आदमी एक के कदम पीछे आ रहे थे। क्या ये सिक्योरिटी होती? आपने कभी वो हॉलीवुड की मूवी पुरानी देखी हो? आपने जेलों के ऊपर बहुत फिल्में बनी हैं हॉलीवुड की, वहाँ पे आप देखिए बाउंसर किस्म के जेलर्स होते हैं वहाँ पे, जो चार चार लोगों से फिजिकली लड़ सकते हैं, टैकल कर सकते हैं। खतरे के समय हमारे हवाई जहाज़ों में जहाँ पे हथियार नहीं आप रख सकते, वहाँ फ्लाइट में क्रू के साथ, कैबिन क्रू के साथ एक मार्शल भेजा जाता था और कई सेंसिटिव फ्लाइट्स में दो दो मार्शल भी हुआ करते थे, जो किसी इमरजेंसी के समय किसी आदमी को जो उस जहाज़ को हाईजैक करने की कोशिश करे या किसी पैसेंजर को हार्म करने की कोशिश करे, उसको बिना हथियार के टैकल किया जा सके। क्या इस किस्म के कुछ लिमिटेड बंदे हम अपनी जेलों में नहीं रख सकते जो फिज़िकली इतने फिट हों, स्ट्रांग हों? क्या इस किस्म के मार्शल आर्ट में ट्रेंड, इस किस्म के आपकी हिफाजत करने वाले लोग सिर्फ पॉलिटिशियंस के लिए होते हैं? एक एक पॉलिटिशियन के लिए आठ आठ सौ, हज़ार हज़ार बॉडीगार्ड शिफ्टों में काम करते हैं। क्या देश सिर्फ ऐसे लोगों के लिए ही? और ये क्रिमिनल जिनको हम कहते हैं, इनको बनाने वाले भी यही लोग हैं। पॉलिटिकल पैटर्नेज के बिना क्रिमिनल सरवाइव नहीं कर सकता, क्योंकि पॉलिटिकल पैटर्नेज के साथ ही पुलिस का तंत्र मंत्र काबू में किया जाता है। बिना पॉलिटिशियन की मदद के, ग्रीन सिग्नल के पुलिस भी आपकी मदद नहीं कर सकती। तो जब तक ये नेक्सस नहीं टूटेगा, और ऐसे लोगों को बाहर छोड़ देना चाहिए, इनको जेल में नहीं रखना चाहिए, इनको ज़मानत दे के बाहर निकाल दो। Let the people take their own revenge. इनको पता चले ज़िंदगी की कीमत क्या होती है। ये सिर्फ जेल के अंदर इसलिए बैठे हैं कि बाहर निकलेंगे तो मारे जाएंगे, लेकिन अंदर बैठ के जो मनोवृत्ति बन गई है पैसा कमाने की, अपनी शाख बढ़ाने की, उसके लिए इसी किस्म के गुनाह जेलों में बैठ के करते हैं। अरे एक गैंगस्टर को आपने मारा, आपको उसमें क्या मिला? उनको सबको पता है इन्होंने इतने इतने क्राइम किए हुए हैं कि इनकी कभी ज़मानत नहीं हो सकती, बाहर नहीं आ सकते। एक केस में ज़मानत हो गई तो पैंतीस केस और पड़े, अब पैंतीस केसों में ज़मानत होगी तो आप बाहर आओगे, चालीस केस में ज़मानत होगी तो बाहर आओगे। इसलिए ये लोग अपने आप को मेंटली प्रिपेयर करके बैठे हैं कि बाहर तो हम जा नहीं सकते, अब अंदर बैठ के नाम कमाएं। नाम कमाएंगे तो पैसा आएगा, पैसा आएगा तो हम जेल के लोगों को रिश्वत देंगे, अपने घर वालों को देंगे, कोई प्रॉपर्टी बनाएंगे। ये बहुत बड़ा बिजनेस बन गया है, क्रिमिनल बिजनेस।
तो दोस्तों, ये जो पूरी प्लानिंग के साथ हुआ है, जिस किस्म की प्लानिंग हम पिछले दो दिन से बात करते आ रहे थे, कैसे छोटा राजन ने दुबई में शरद शेट्टी को पार लगाने के लिए प्लानिंग की, कैसे डी गैंग ने बाबू रेशम को मारने के लिए प्लानिंग की, और उसी का तीसरी कड़ी आज की है कि कैसे बिश्नोई गैंग ने अपने प्रतिद्वंदी को जेल के अंदर मारने की प्लानिंग की। ये प्लानिंग पहले भी हो चुकी है, वो किस्सा हमने आपको दो दिन पहले सुनाया था। ओपी सिंह का नासिक जेल में मर्डर, ये एक नहीं ऐसे दर्जनों किस्से हैं पूरे हिंदुस्तान की जेलों में, जहां एक गैंगस्टर ग्रुप ने दूसरे गैंगस्टर को मारा जेलों के अंदर। तो दोस्तों, आने वाले दिनों में इसी किस्म के किस्से कहानियाँ लेके फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।